मालदा रेल डिवीजन का सबसे अधिक राजस्व देने वाला स्टेशन भागलपुर आज भी अपने अधिकार से वंचित है। भागलपुर से पटना जाने के लिए लंबे समय तक कोई ट्रेन नहीं मिलती है, जिसकी वजह से यात्रियों को फरक्का एक्सप्रेस में धक्का भी खाना पड़ता है। बिहार का भागलपुर मालदा रेल डिवीजन का सबसे ज़्यादा राजस्व देने वाला स्टेशन है। बावजूद इसके फरक्का व मालदा पटना एक्सप्रेस के बाद और दानापुर इंटरसिटी से पहले भागलपुर से पटना जाने के लिए कोई ट्रेन है ही नहीं। यह रोज की स्थिति है। मालदा डिवीजन के अधिकारी आए दिन यात्री सुविधा का जायजा लेने भागलपुर आते रहते हैं, लेकिन उनका ध्यान इस ओर अब तक नहीं गया है। सालों पहले की व्यवस्था में बदलाव नहीं होने से लोगों को मजबूरन फरक्का एक्सप्रेस से धक्का खाते यात्रा करना ही पड़ता है। जिस दिन फरक्का के 26 मिनट बाद मालदा पटना एक्सप्रेस रहती है तो उस दिन तो और ख़राब स्थिति रहती है। इसे झेलें या फिर छः घंटे के इंतज़ार के बाद सुबह में दानापुर इंटरसिटी से यात्रा करें। यह तो ट्रेन की बात है। हद यह है कि पटना के लिए भागलपुर से बस भी नहीं मिलती है। किसी को इमरजेंसी पड़ जाए या फिर ट्रेन छूट जाए तो फिर भगवान ही मालिक है। रात में पटना जाने वालों की संख्या बढ़ जाती है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण फरक्का व मालदा पटना एक्सप्रेस है। उक्त ट्रेन के टाइम में भागलपुर में यात्रियों को प्लेटफॉर्म पर इंतजार करते देखा जा सकता है। कारण भी है, सुबह पाँच बजकर तीस मिनट वाली दानापुर इंटरसिटी से ऑफिस का टाइम नहीं पकड़ा पाता है। इंटरसिटी के पटना पहुंचने के समय दिन के ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर निर्धारित है। यह लेट भी तो हो जाती है। इस कारण ज़्यादातर लोग फरक्का से ही पटना पहुंचने की कोशिश करते हैं। सबकी मांग है कि फरक्का के बाद भी एक ट्रेन चलाई जाए तो यात्री सुविधा बढ़ जाएगी। अगर बात करें कि मुजफ्फरपुर के लिए क्या हाल है तो वहाँ भी कुछ बहुत अच्छा नहीं है। भागलपुर से मुजफ्फर व सीतामढ़ी जाने वालों की संख्या भी बहुत है। ट्रेन में खचाखच भीड़ रहती है, लेकिन जनसेवा के बाद दूसरी कोई ट्रेन मुजफ्फरपुर के लिए नहीं है। सप्ताह में केवल एक दिन अमरनाथ एक्सप्रेस है, वह भी केवल गुरुवार को रात में ग्यारह बजकर पचास मिनट पर। रेलवे के अधिकारियों का ध्यान इस ओर कब जाएगा, कब वो यात्रियों की परेशानियों को परेशानी समझकर उसे सुलझाने की कोशिश करेंगे।